Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ गुलाब जामुन की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे आप किसी भी त्यौहार पर या खुशी के मौके पर बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और टेस्टी बने हैं। ये देखिए, अगर आप इन्हें इस तरह से प्रेस करते हैं तो कितने ईजिली दब रहे हैं। इसका मतलब ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकालेंगे और हम काट के देखेंगे। ये देखिए, अंदर से भी कितने ज़्यादा रस से भरे हुए हैं। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और आइए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने 900 ग्राम चीनी ली है एक पैन में। अब हम इसमें पानी डालेंगे, एक कप, दो कप और ये वन फोर्थ कप और। हमने इसमें टोटल सवा दो कप पानी लिया है और इसे उबलने के लिए रख देंगे लो फ्लेम पर। हमें इसे एक तार की चाशनी से पहले ही बंद कर देना है। अब हम इसके खोए की तैयारी करेंगे या डो की। इसके लिए मैंने ये सॉफ्ट खोया लिया है, जिसे हरियाली खोया या धाप भी बोलते हैं। ये साढ़े चार सौ ग्राम लिया है और इसे एक थाली में डाल लेंगे। अब हम डेढ़ सौ ग्राम पनीर लेंगे। ये मैंने डेढ़ सौ ग्राम पनीर और साढ़े चार सौ ग्राम खोया लिया है। अब हम सबसे पहले पनीर को मैश करेंगे। सबसे पहले इस तरह से फिंगर से करेंगे और फिर हम इसको हथेली की हेल्प से इस तरह से क्रश करेंगे। हम इसे कम से कम चार से पाँच मिनट के लिए इसी तरह से मसलेंगे जब तक ये गाढ़ा पेस्ट जैसा नहीं हो जाता। और थोड़ी देर में ही आप देखेंगे कि एक देखिए एकदम गाढ़ा क्रश पेस्ट जैसा हो चुका है। अब हम इसे एक साइड में कर देंगे थोड़ा सा और अब हम खोए को इसी तरह से मसलेंगे। खोए को भी हम चार से पाँच मिनट के लिए अच्छी तरह मसल लेंगे इसी तरह से। और जब ये बिल्कुल अच्छे से चिकना हो जाएगा तब हम पनीर और खोया दोनों अच्छे से मिक्स करेंगे और इन दोनों को मिलाकर हम मसलेंगे जब तक ये दोनों मिलकर के एकदम स्मूथ डो नहीं हो जाते हैं। इसमें मसलना बहुत ज़रूरी है, तभी हमारे गुलाब जामुन बहुत ही सॉफ्ट और फूले फूले बनेंगे। ये हमारा तैयार हो चुका है डो, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें मैदा डालेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ आधा कप मैदा डाल रही हूँ। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। गुलाब जामुन का जब हम डो तैयार करें, वो बिल्कुल नॉर्मल डो तैयार होना चाहिए, ना ज़्यादा सॉफ्ट और ना ज़्यादा टाइट। इसमें थोड़ा सा मैदा और डाल रही हूँ। यहाँ मैंने टोटल थ्री फोर्थ कप मैदा डाला है। वो इसको अच्छी तरह से मसलते हुए एक डो जैसा तैयार कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं हमारा डो बिल्कुल तैयार है।
अब हम इसमें से अगर एक छोटी सी पेड़ी तोड़ेंगे और इसे गुलाब जामुन की शेप देंगे तो ये ऐसा होना चाहिए कि इसमें क्रैक्स बिल्कुल भी ना हो, ये स्मूथ बननी चाहिए बॉल, तभी हमारा डो तैयार है। अब हम इसकी स्टफिंग की तैयारी करेंगे। इसके लिए दो बड़े चम्मच बारीक कटे हुए बादाम, एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ काजू लेंगे और एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे और इसमें से दो चम्मच भर के हम ये डो डालेंगे जो हमने तैयार किया था अभी पनीर और खोए का, और इसमें ये ड्राई फ्रूट अच्छे से मिक्स कर देंगे। ऐसा करने से स्टफिंग करने में आसानी हो जाएगी। ये देखिए, ये तैयार है। हमारी चाशनी भी उबल चुकी है अच्छे से। अब मैं आपको ये दिखाती हूँ फिंगर्स में लगा के। ये बस चिपचिपी है, एक तार भी इसमें पूरी नहीं बन रही है, तो हमारी चाशनी मतलब तैयार है। अब मैं गैस बंद कर दूंगी और इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची पाउडर डाल देंगे और तीन से चार बूंदें हम इसमें रोज़ एसेंस की डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम इसे ढक कर रख देंगे। अपने गुलाब जामुन की तैयारी करेंगे। अब हम ऑयल को लो टू मीडियम फ्लेम पर गर्म कर लिया है। इसमें हम छोटा सा गुलाब जामुन बनाकर डाल के देखेंगे कि ये सही से तल रहा है या नहीं। अगर इसकी शेप बिगड़ जाती है या ये फट जाता है तो it means कि हमारे डो में थोड़ा सा मैदा और मिलाएंगे, लेकिन ये बिल्कुल सही आ रहा है तो it means कि हमारा डो बिल्कुल सही है। अब हम डो को इस तरह से लंबा करके थोड़ा सा इस तरह से एक इसको एक लंबी रोप की शेप दे देंगे और फिर इसे बराबर के साइज़ में काट लेंगे। ऐसा करने से हमारे गुलाब जामुन बिल्कुल एक से साइज़ के आएंगे और इन्हें इस तरह से गोल शेप दे दें। अब हम कुछ गुलाब जामुन में स्टफिंग करेंगे तो इसमें से थोड़ा सा इस तरह से प्रेस करेंगे बीच से और इसमें थोड़ी सी स्टफिंग रख देंगे और इसे वापस ऊपर करके बंद कर देंगे। पर आप ध्यान रखिए बंद करते समय कि इसमें क्रैक्स बिल्कुल भी ना हो, ये बिल्कुल स्मूथ होना चाहिए ऊपर से। अब हमारा ऑयल भी गर्म हो चुका है तो अब हम उसे इस तरह से रोटेट करेंगे थोड़ा सा, ताकि जब हम गुलाब जामुन इसमें डालें तो ये बिल्कुल नीचे एकदम जाके बैठ ना जाएं। ऐसा करने से जो गुलाब जामुन है वो बिल्कुल इवन उस पर कलर आता है और बहुत ही अच्छे से पक जाते हैं। अब हम गुलाब जामुन को लो फ्लेम पर ही फ्राई होने देंगे। आप ध्यान रखें कि यहाँ फ्लेम बिल्कुल भी हाई या मीडियम ना करें। एक बार के गुलाब जामुन पकने में कम से कम 10 से 15 मिनट लगते हैं और इसको आप हल्का हल्का सा चलाते रहें। अब मैं इसमें थोड़े से गुलाब जामुन और डाल रही हूँ और इससे आप देख सकते हैं कि गुलाब जामुन का साइज़ जो हमने पहले डाला था वो काफ़ी बढ़ चुका है। साथ ही हम थोड़े से गुलाब जामुन और रेडी कर लेंगे। अब हम ये बिना स्टफिंग के बना रहे हैं, इन्हें बनाना ज़्यादा आसान होता है और ये ज़्यादा फटते भी नहीं हैं और ये बिना क्रैक के आसानी से तैयार हो जाते हैं। इसी तरह से हम सारे गुलाब जामुन तैयार कर लेंगे।
और आप देख सकते हैं कुछ गुलाब जामुन पर कलर आ चुका है जो हमने पहले डाले थे। तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे और सीधा हम इन्हें चाशनी में डालेंगे। चाशनी इस टाइम हल्की गर्म होनी चाहिए। ऐसा करने से ये जल्दी से शुगर सिरप एब्जॉर्ब कर लेते हैं और काफ़ी सॉफ्ट बनते हैं। अगर चाशनी आपकी ठंडी हो चुकी है तो उसे गैस ऑन करके दोबारा थोड़ा सा गर्म कर लें और गुलाब जामुन डालने के बाद कड़छी से हल्का सा प्रेस कर लें और इसे वापस ढक कर रख दें। तब तक हम बाकी के गुलाब जामुन इसी तरह से फ्राई कर लेंगे और इन्हें भी निकाल कर हम चाशनी में डाल लेंगे सीधा। आप ध्यान रखें कि हमें इन्हें लो फ्लेम पर ही हमेशा फ्राई करना है। अब हम पहले के गुलाब जामुन जिन्होंने चाशनी अच्छे से एब्जॉर्ब कर ली है, उन्हें थाली में निकाल लेंगे और बाद के गुलाब जामुन हम गर्म चाशनी में डालेंगे। और लीजिए, हमारे जो गुलाब जामुन है अच्छे से तैयार हो चुके हैं। आप ध्यान रखें कि अब इन्हें सारे गुलाब जामुन को कम से कम दो से तीन घंटे के लिए चाशनी में डूबा रहने दें। ऐसा करने से ये ज़्यादा सॉफ्ट रहेंगे और अंदर तक इसकी चाशनी चली जाती है। ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं। बस आप इन्हें बनाते टाइम कुछ बातों का ख्याल रखें कि जो डो हो वो बिल्कुल सॉफ्ट होना चाहिए मतलब नॉर्मल होना चाहिए, ना ज़्यादा सॉफ्ट ना ज़्यादा टाइट। और इन्हें अच्छे से मसलें और इन्हें बिल्कुल लो फ्लेम पर ही फ्राई करें। और जब एकदम एक सा कलर आ जाए तभी हम इसे हल्की गुनगुनी या गरम, हल्की गरम चाशनी में ही डालें। ऐसा करने से आपके गुलाब जामुन एकदम बढ़िया और परफेक्ट बनेंगे। और इतने डो से हमने करीब 40 गुलाब जामुन तैयार करे हैं, जो वेट में डेढ़ किलो हैं। तो किसी भी खुशी के मौके पर आप इसे ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अब मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, thanks for watching.